So hello guys, welcome back to the new video session. दोस्तों ICAR technician exam 2022 के लिए साइंस बायोलॉजी टेस्ट नंबर फाइव लेकर आ चुका हूं। इससे पहले मैंने आपको साइंस में फोर वीडियो सेशन और सोशल साइंस के सेवन वीडियो सेशन करवा दिए हैं। वो वीडियो सेशन अगर आपने नहीं देखे हैं तो जरूर देख लेना, सभी आपको ICAR technician classes की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। इस रिक्रूटमेंट को लेकर कोई डाउट है तो वो भी आपका क्लियर हो जाएगा, तो एक बार आप जरूर विजिट कर लेना। और इस क्लास में हम दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज देखने वाले हैं बायोलॉजी से रिलेटेड। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और जिन लोगों ने ICAR technician का टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया वो जरूर ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आपको अपडेट्स और स्टडी मटेरियल मिलता रहेगा। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, थायराइड ग्रंथि के सामान्य कामकाज के लिए आयोडीन का आहार सेवन आवश्यक है। निम्नलिखित आयोडीन में स्वाभाविक रूप से समृद्ध माना जाता है। भाई इनमें से आयोडीन में स्वाभाविक रूप से समृद्ध कौन सा है? ऑप्शन दिया है सेंधा नमक, समुद्री नमक और डेयरी उत्पाद। अब कौन कौन सा स्वाभाविक रूप से आयोडीन का स्रोत है या आयोडीन में समृद्ध है? तो यहां पर दोस्तों देखिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर, सेंधा नमक, समुद्री नमक और डेयरी उत्पाद, इन सब में दोस्तों क्या होता है? आयोडीन होता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाएगा बिल्कुल इसमें सही आंसर। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण व पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? जैविक जगत का जो कार्य होता है, जो गुण होते हैं, जो पद्धतियां होती है, उनका जब मशीनी जगत में उपयोग होता है तो उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है दोस्तों बायोनिक्स। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा आपका बिल्कुल सही आंसर। अगला सवाल देखिए, किस फसल में असली तथा नकली फसलों के गुण सम्मिलित है? इनमें से ऐसी फसल बतानी है जिसमें असली और नकली फसलों के क्या है, गुण सम्मिलित होते हैं। तो इसमें हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, काजू के अंदर। अगला सवाल देखिए, पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? हल्दी पौधे के कौन से भाग से प्राप्त होती है? तो हल्दी दोस्तों क्या है आपका तना। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल आपका सही आंसर। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल कह रहा है मानव जाति वनस्पति विज्ञान वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसका अध्ययन क्षेत्र है। इसका अध्ययन क्षेत्र आपसे पूछा है, मानव जाति वनस्पति विज्ञान विज्ञान की कौन सी शाखा है और यह अध्ययन क्षेत्र किसका है? तो यह है दोस्तों जनजातीय औषधि से संबंधित पौधे। जनजातीय जो औषधि से संबंधित पौधे हैं वही क्या है, मानव जाति वनस्पति विज्ञान है।
अगला सवाल देखिए, कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ है। कवक कोशिका में कौन सा खाद्य पदार्थ संचित होता है? तो यहां दोस्तों होता है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन दोस्तों किसमें होता है? कवक कोशिकाओं में संचित होता है। अगला सवाल देखिए, सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहां पर चलता है? तो सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी जो क्रियाकलाप होता है वो कहां पर होता है? ये दोस्तों आपका होता है प्रकाश के लाल व नीले क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका बिल्कुल सही आंसर। अगला सवाल देखिए, कौन सा पदार्थ पौधों के लिए एक सूक्ष्म पोषक होता है? पौधों के लिए एक सूक्ष्म पोषक होता है, तो यहां दोस्तों हो जाएगा आपका बोरोन। बोरोन जो है ये पौधों के लिए एक सूक्ष्म पोषक का कार्य करता है। अगला सवाल देखिए, वह कौन सा पौधा है जो अपने भोजन के लिए कीटों को पकड़ता है? कीटों को पकड़ने वाला कौन सा पौधा है? तो ये दोस्तों आपका हो जाएगा यूट्रिकुलेरिया। यूट्रिकुलेरिया जो है वो अपने भोजन के लिए कीटों को फंसाता है। अगला सवाल देखिए, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में होता है। हरे पौधों में जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है उसमें क्या होता है? उसमें दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड लेना और ऑक्सीजन छोड़ना होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली एग्जाम में आपको ये जो मैं वीडियो सेशन करवा रहा हूं इनसे हेल्प मिलने वाली है। समीकारकों का नियम किसने प्रतिपादित किया था? समीकारकों का जो नियम है ये दोस्तों किया था ब्लैकमैन ने। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला सवाल देखिए, प्रकाश अभिक्रिया होती है। प्रकाश अभिक्रिया दोस्तों होती है, ये दोस्तों होती है हरित लवक के ग्रेना में। हरित लवक का जो ग्रेना होता है इसमें दोस्तों होती है प्रकाश अभिक्रिया। अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन सा पौधा सर्पगंधा कहलाता है? इनमें से ऐसा पौधा बताना है जो सर्पगंधा कहलाता है। तो ये दोस्तों होता है राउल्फिया। राउल्फिया जो होता है इसको क्या कहते हैं? सर्पगंधा कहते हैं। अगला सवाल देखिए, लाल चने से कौन सा एंजाइम मिलता है? लाल चने से कौन सा एंजाइम मिलता है? तो इससे दोस्तों मिलता है डाइस्टेस। डाइस्टेस जो एंजाइम होता है ये दोस्तों लाल चने से मिलता है। अगला सवाल देखिए, जल सतह पर निश्चल उतारने वाले जंतु क्या कहलाते हैं? जल सतह पर जो निश्चल उतारने वाले जंतु होते हैं उनको क्या बोलते हैं? इनको बोलते हैं दोस्तों प्लेक्टोनिक। प्लेक्टोनिक बोला जाता है इनको। अगला सवाल देखिए, मोती का उत्पादन करने वाले जंतु किस संघ में आते हैं? कौन से संघ में आते हैं जो मोती का उत्पादन करते हैं? तो इनको बोलते हैं दोस्तों मोल्स का। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है संघ प्लेटी हेलमिन्थीज का एक उदाहरण है। प्लेटी हेलमिन्थीज का उदाहरण आपसे पूछा, जिसका उदाहरण हो जाएगा आपका सिस्टोसोमा। सिस्टोसोमा जो है ये दोस्तों प्लेटी हेलमिन्थीज का एग्जाम्पल है। अगला सवाल देखिए, चार जोड़ी पाद किस वर्ग के जंतुओं का विशिष्ट लक्षण है? चार जोड़ी पाद जो है ये दोस्तों है आपका एरकनाइडा। एरकनाइडा जो जंतुओं का एक विशिष्ट लक्षण है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, निम्नांकित में कौन सा कीट नहीं है? इनमें से कीट कौन सा नहीं है? तो दोस्तों खटमल क्या है? एक कीट है। घरेलू मक्खी भी क्या है? एक कीट है। मच्छर भी क्या है? एक कीट है। लेकिन मकड़ी जो है ये दोस्तों एक कीट नहीं है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है? वाणिज्यिक तंतु कौन से चरण में पैदा करता है रेशम का कीड़ा? तो जो पूर्ण कीट होता है, पूर्ण कीट जो चरण होता है उसमें यह वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है। अगला सवाल देखिए, रक्त में जल की मात्रा लगभग कितनी होती है? रक्त में जल की मात्रा दोस्तों 91% होती है। रक्त में जल की मात्रा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला सवाल देखिए, निम्न में कौन सा कथन असत्य है? इनमें से आपको असत्य कथन बताना है। तो दोस्तों असत्य कथन कौन सा हो जाएगा? देखिए, परकुंचन में हृदय के कोष्ठ सिकुड़ते हैं, ये बिल्कुल सही है। अनुशिथिलन में हृदय के कोष्ठ रक्त से भरपूर फूल जाते हैं, ये भी सही है। अलिंदु का परकुंचन अल्पकालीन होता है, हाँ जी अल्पकालीन होता है ये। तो यहां पर असत्य कथन हो गया आपका, हृदय जितना रक्त धकेलता है उससे कम रक्त प्रति मिनट शिराओं द्वारा हृदय में वापस आ जाता है। तो ये कथन क्या है आपका? असत्य कथन है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही आंसर। अगला सवाल देखिए, तंत्रिका उत्तक का कार्य, तंत्रिका उत्तक का क्या कार्य है? दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, मैंने जितने भी ICAR technician के एग्जाम के लिए वीडियो सेशन करवाए हैं वो सभी आपको एक प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। ICAR technician classes के नाम से जो प्लेलिस्ट है उसमें जरूर आप विजिट कीजिएगा। आपका कोई डाउट है तो वो भी मैंने क्लियर किया है, हर तरह की चीजें मैंने आपको समझाई है इस रिक्रूटमेंट को लेकर। एग्जाम के लिए काफी कम समय बचा हुआ है, तो आप अपनी तैयारी को थोड़ा स्ट्रोंग कीजिए, जो आपके आपका प्रिपरेशन टाइम है उसको बढ़ाइए, थोड़ा शेड्यूल अच्छे से मैनेज कीजिए। कट ऑफ को लेकर भी हमने, कट ऑफ तो क्या कहेंगे, खैर गुड स्कोर को लेकर भी हमने डिस्कस किया है। और भी दोस्तों मैं आपके लिए वीडियो सेशन लेकर आता रहूंगा जिससे आपकी एग्जाम में डेफिनेटली हेल्प होगी, आपकी प्रिपरेशन अच्छी होती रहेगी। तो जो लोग नए हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा है, तंत्रिका उत्तक का कार्य है दोस्तों उत्तेजनशीलता, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है न्यूरॉन के कोशाकारियों की संख्या सबसे अधिक किसमें होती है? तो न्यूरॉन के जो कोशाकार्य होते हैं उनकी सबसे अधिक संख्या किसमें होती है? मस्तिष्क में होती है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। न्यूरॉन से आप समझते हो कि मस्तिष्क से रिलेटेड ही पूछा है। अगला सवाल देखिए, मस्तिष्क में एक कड़ी कला द्वारा ढका होता है जिसे क्या कहते हैं? मस्तिष्क जो होता है ये एक कड़ी कला से ढका हुआ होता है। इस कड़ी कला को दोस्तों क्या कहते हैं? इसको कहते हैं ड्यूरा मैटर। ड्यूरा मैटर से जो मस्तिष्क होता है ये ढका हुआ रहता है, ये कड़ी कला होती है मस्तिष्क की। तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आज के वीडियो सेशन के मैंने आपको 25 क्वेश्चन करवा दिए हैं, आपने कितने सही किए हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये वीडियो सेशन आपको कैसा लगा, ये क्वेश्चन कैसे लगे, इसके बारे में जो भी आपकी राय है जरूर कमेंट कीजिएगा। आपकी कोई स्पेशल मांग है, कोई डिमांड है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा पूरी करने की। साथ ही दोस्तों वीडियो सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो सेशन में, जिसमें मैं आपको सोशल साइंस का टेस्ट क्लास देने वाला हूं जल्द ही, तो वो क्लास देखना बिल्कुल ना भूला करें। रेगुलर मैं आपको क्लास दे रहा हूं, सुपर फास्ट जीके क्लास में स्टार्ट करवाने वाला हूं, जिसमें हम बेहतरीन तरीके से एसएससी लेवल का जीके कवर करने वाले हैं। और मेरा ये मानना है कि दोस्तों उस क्लास से बाहर आपका जीके नहीं होगा, तो तैयार हो जाइए। रेगुलर आप सेशन देखते रहें और रेगुलर अपना फीडबैक देते रहें। टेलीग्राम चैनल से भी जुड़े रहें ताकि वहां आपको अपडेट्स मिलते रहे। Thanks for watching. मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।